इसी टीम ने रिंगिंग भी करी थी हैकिंग के साथ साथ। इस पॉइंट तक यार मेरे पास शब्द ही कम पड़ चुके हैं मैनेजमेंट के लिए या फिर अपने टी वन कम्युनिटी के सिस्टम के लिए कि कितने प्लेयर्स के ऊपर आवाज़ उठाई जाए, उसके बाद जाके कोई एक्शन होगा। कितना भी बोल लो, कितनी भी वीडियोस बना लो, चाहे cratic esports पे हो, चाहे red devils पे हो, कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। चाहे कितने भी प्रूफ तुम ला के सामने रख दो, इनको बिल्कुल फर्क नहीं पड़ने वाला है। अंडरडॉग टीम्स या टी वन टीम्स भी यहाँ तक कि चाहे जितनी भी स्टोरीज डाल लें, जितना भी टैग कर लें, जितना भी मैनेजमेंट को मैसेज कर लें, इनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई एक्शन नहीं लेंगे, इनके कान पे एक जू नहीं रहेंगे कि हैकर्स को ही लाइन खिला दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने हैंड कैम दे दिया। फिर चाहे हैंड कैम के अंदर ही हैक लगा रखा हो, कोई भी चेक थोड़ी करेगा उसको, चाहे जितनी भी क्लिप्स निकाल दें, हैंड कैम दे दिया, इस एंगल से दे दिया कि स्क्रीन मोबाइल की दिख रही है, तो उसको कोई चेक नहीं करेगा, क्योंकि ऑफ कोर्स यार समय किसके पास है, एक मैच ही 25-30 मिनट का होता है, तो कौन ऑब्जर्व करने वाला है। हैंड कैम दे दिया मतलब ऑलरेडी प्लेयर्स तो लेजिट ही होंगे, फिर चाहे कोई कितनी भी वीडियोस बनाता रहे, कितनी भी आवाज उठाता रहे। जिन लोगों को नहीं पता उन्हें बता देता हूँ कि अभी कम्युनिटी में हाहाकार मच रखा है, क्योंकि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लिप निकल के आई है Team Vikings Esports की। जी हाँ, वही टीम जो कि अभी BGMS का लैन खेल के आई है, ओपनिंग वीक में खेली भी थी, पार्टिसिपेट किया उन्होंने। हालांकि वो बात अलग है कि जो टीम BGMS के क्वालिफायर्स में एकदम अंधा मार रही थी, चेस कर करके 200-300 मीटर से ही बंदों को गिरा देती थी गाड़ियों से, उनके बंदों को पता नहीं लैन में क्या हो गया जाते ही, जो कि इनकी पोजीशन 24 में से 21 आई और BGMS के क्वालिफायर्स में ये red devils के नाम से एकदम डोमिनेट कर रहे थे लॉबी। इसी टीम के एक प्लेयर की क्लिप वायरल जा रही है जिसने हैंड कैम पीओवी में ही हैक लगा लिया, मतलब हैंड कैम दिख रहा है और उसके स्टार्टिंग में वो बंदा एक्टिवेट कर रहा है चीट्स को, जो कि विन आईओएस है, और उसका प्रॉपर ओवरले सामने चलता हुआ दिख रहा है। और ये हैंड कैम है BGMS के ही क्वालिफायर्स के मैचेस का, और ये एक बंदे ने ट्विटर के ऊपर लीक करा, कैसे उनको ये चीजें मिल गई। और उससे बड़ा सवाल यहाँ पे ये उठता है कि कैसे ये सारी चीजें अननोटिस जा रही हैं, क्योंकि हमारे पास में तो कोई पीओवी मिलता नहीं है ना, प्लेयर्स कहीं पे डालते हैं, मैनेजमेंट तो कह देता है ना कि हमें दे दिया है, और हैकर्स भी कह देते हैं कि हमने तो सब कुछ मैनेजमेंट को दे दिया है, अब वो देख लेंगे, वो एक्शन लेंगे तो ठीक है, नहीं लेते तो हम कितना भी बचते रहे, किसी को कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं। मैंने इतनी वीडियोस बनाई, कोई एक्शन नहीं हुआ। अंडरडॉग्स ने स्टोरीज लगाई, वीडियोस बनाई, कोई एक्शन नहीं हुआ। टी वन टीम्स और प्लेयर ने भी मैनेजमेंट से बात करी क्वालिफायर्स के टाइम पे कि red devils टीम गलत है, तो भी इनको बोल दिया गया कि हमने सब कुछ चेक कर लिया है, सब कुछ ठीक है, हमारे पास में सारे पीओवी आ गए हैं। अरे पब्लिक डोमेन में रिलीज नहीं कर सकते तो कम से कम ढंग से खुद देख तो लो, चेक तो कर लो। बीजीआईएस में ये टीम cratic esports के नाम से खेली, इनके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया गया, उनको भी प्रॉपर एक्सपोज करा, कुछ भी नहीं हुआ। अरे सारे एलिगेशंस के बाद में किसी ने ये सवाल तक नहीं उठाया कि जो BGMS के पोस्ट जा रहे हैं नॉडविन के Instagram हैंडल पे, उसमें जितनी भी टीम्स हैं उनके प्लेयर्स को बकायदा टैग करा जा रहा है उनके पोस्ट में, लेकिन इकलौती Vikings Esports की ही ऐसी टीम है जिसका पोस्ट तो डाला गया लेकिन किसी भी प्लेयर को टैग नहीं किया गया। टैग तो छोड़ो, किसी का टैग आपको मिलेगा ही नहीं। अगर आप Vikings Esports के अकाउंट पे भी चले जाओगे तो किसी भी बंदे का ना तो आपको कमेंट दिखेगा, ना उस BGMS के पोस्ट पे कमेंट दिखेगा, ना इनकी फॉलोइंग में, ना इनके फॉलोअर्स में, कहीं पे भी कोई बंदा दिखेगा ही नहीं।
तो किसी ने सवाल भी नहीं करा कि इन प्लेयर्स का वजूद क्या है। और तो और इसके बाद आते हैं हम हमारे ऑक्टेवियस भैया के पास, जिनके ऑलरेडी एक आईडी पास में बैन लग चुकी है। फिर भी यार हो सकता है कोई ग्लिच होगा, मास रिपोर्ट होगी, कोई ऐसी चीज हुई होगी उसकी वजह से आईडी बैन लग गई होगी। इन्हीं ऑक्टेवियस भैया ने, जो कि टी वन के प्लेयर रह चुके हैं, बड़ी बड़ी टी वन टीम्स और प्लेयर्स के साथ में ये खेल चुके हैं, इन्हीं भैया ने BGMS के स्लॉट के लिए एज फिफ्थ मैन रजिस्टर कर दिया, इनके साथ खेलना शुरू कर दिया, इनको स्पॉन्सर दिला दिया Vikings esports के नाम का और इनके साथ खेलना शुरू कर दिया, क्योंकि ऑफ कोर्स यार ये बीजीएमआई कम्युनिटी है, यहाँ पे एथिक्स नाम की कोई चीज होती ही नहीं है। और तो और जहाँ पे तुम इसी बात पे सवाल कर रहे हो BGMS के मैनेजमेंट के ऊपर कि ये कैसे अलाउ कर दिया, तो भाई तुम्हें ये बात बता दूं जानकारी के लिए कि इसी टीम ने RINGING भी करी थी हैकिंग के साथ साथ। इन्हीं का जो पांचवा प्लेयर है यानी कि हमारे आदरणीय ऑक्टेवियस भैया, ये खुद BGMS दूसरी टीम से खेल चुके हैं। हमारे ऑक्टेवियस भैया ऑलरेडी टीवीएस रेडर जो कि रोड टू BGMS था उसमें एक टीम से खेल चुके थे, जिसमें इनकी टीम का नाम था पीएनएक्स। अब इसको आप फीनिक्स समझ सकते हो, पूरा नाम क्या था ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन ये बंदा ऑलरेडी एक टीम से खेल चुका था। उसके बाद इसने हैकर की टीम ज्वाइन करने की सोची, BGMS के मैनेजमेंट ने अलाउ भी कर दिया, RINGING को भी अलाउ कर दिया, हैकिंग एलिगेशंस के बाद में भी सारी चीजों को ओवरलुक कर दिया, हैंड कैम के अंदर बंदा हैक लगा रहा है उसको भी ओवरलुक कर दिया। सब चीजों के बावजूद इस हैकिंग वाली टीम को बंदों ने लैन खिला दिया, वो लैन जिसपे एक करोड़ का प्राइस पूल है, जिसमें सारी फैन फेवरेट टीम्स खेल रही हैं, जो स्टार स्पोर्ट्स पे टीवी के ऊपर आ रहा है, जिसमें केवल और केवल चार स्लॉट थे अंडरडॉग्स के लिए। प्रूफ के लिए तुम्हें ये BGMS क्वालिफायर यानी कि टीवीएस रेडर के राउंड वन का पीओवी देखने को मिलेगा सेवन शोर के टॉक्सिक के चैनल के ऊपर। अब ये सेवन शोर का नया वाला लाइनअप है और ये टॉक्सिक वाला बंदा पहले असलम में खेला करता था। अब अगर तुम इस वीडियो के पांच मिनट और 53 सेकंड वाले टाइम स्टैम्प पे आओगे और यहाँ से वीडियो को प्ले करोगे तो तुमको एक किल फीड देखने को मिलेगी पीएनएक्स ऑक्टेवियस 13 की। अब ये है टीवीएस रेडर का ही BGMS क्वालिफायर और इसी टीवीएस रेडर के अंदर ही हमारी red devils खेली थी। तो जो एक ही टूर्नामेंट में बंदा एक टीम से खेल चुका है वो दूसरी टीम से कैसे पार्टिसिपेट कर सकता है सेम टूर्नामेंट में। अब अच्छा तुम इसमें ये कह सकते हो कि ऑक्टेवियस भैया का नाम शायद किसी ने कॉपी कर रखा हो, कोई दूसरा ऑक्टेवियस हो। तो यहाँ पे सबसे पहले ऑब्जर्व करो सिल्वेनियस एक्सूट वाली किल फीड है ये, ऊपर से नाम एकदम अच्छे से ऑब्जर्व करो, पीएनएक्स पूरा कैपिटल में है और लास्ट में दो एस और एक थर्टीन है। अब इसके बाद में अगर तुम ऑक्टेवियस भैया के ही Instagram अकाउंट पे आ जाओगे और उनका पहला पोस्ट ओपन करोगे तो इसका टाइटल तुमको दिखेगा BGMS ग्राइंड, जिसमें वो M4 glacier से ही खेल रहे हैं, सिल्वेनियस एक्सूट ही है और इनका किल फीड का नाम भी तुम्हें पीएनएक्स ऑक्टेवियस 13 ही देखने को मिलेगा। तो अब ये जरा आप सवाल करिए कि टीवीएस रेडर में जब पीएनएक्स से एक बंदा खेल चुका है तो फिर दोबारा red devils वाली टीम से कैसे वो खेल सकता है लैन वो भी। अच्छा चलो हैकिंग के लिए तो आपकी आंखें बंद हो जाती हैं, आप किसी को बैन नहीं कर सकते हो, लेकिन RINGING के लिए तो बहुत सारे होते हैं यार।
रिंगिंग में तो आपको कोई दिक्कत है नहीं, तो फिर ये कैसे आपने अलाउ कर दिया? जितने कॉन्फिडेंस के साथ में ये बंदा हैक लगा रहा है, इससे साफ पता चल रहा है कि ये बंदा पहले भी ये हरकत कर चुका है। तो ब्रूटल अंडरडॉग्स को मारा, कोई दिक्कत नहीं, हैकिंग करी कोई दिक्कत नहीं, हैंड कैम में हैक लगाया कोई दिक्कत नहीं, रिंगिंग करके चौथे प्लेयर को खिलाया कोई दिक्कत नहीं। मतलब केवल इस चीज से है कि कैसे ज्यादा से ज्यादा ब्रांड्स को इस टूर्नामेंट के साथ में जोड़ा जाए, एक पैसों का पेड़ बनाया जाए, फिर उसकी बुनियाद चाहे कितनी भी कमजोर हो। BGMS के मैनेजमेंट से आप लोग सवाल करिए कि इतनी सीरियस चीज कैसे ओवरलुक हो गई, इतना ब्रूटल मारने वाली टीम इतने एलिगेशंस के बाद में कैसे रिंगिंग करने के बाद में और हैंडकैम में ही हैक लगाने के बाद में भी इस टीम को ग्रीन फ्लैग दे दिया गया। क्योंकि अगर आप नहीं पूछोगे तो कोई भी नहीं पूछेगा।